नमस्कार, nirman IAS में आप सबका स्वागत है और आज हम इस्लामिक सहयोग संगठन के विषय पर चर्चा करेंगे। इसके कुछ इनपुट हमने Rajya Sabha TV, Lok Sabha TV, the Hindu, PIB से लिए हैं। साथ ही Nirman IAS के भी कुछ इनपुट इसमें शामिल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का विषय। OIC की विधिवत स्थापना 24 मुस्लिम देशों के राष्ट्राध्यक्षों के रबात में संपन्न शिखर सम्मेलन और विदेश मंत्रियों की 1970 में संपन्न बैठक के बाद मई 1971 में जेद्दा में हुई थी। OIC के चार्टर को 1972 में अपनाया गया। आर्थिक सहयोग में मजबूती लाने के लिए 1981 में एक कार्य योजना को अपनाया गया। 1990 के दशक में इसकी सदस्यता में नियमित रूप से वृद्धि हुई थी। 28 जून 2011 को अस्ताना में 38वीं विदेश मंत्री परिषद बैठक के दौरान संगठन का नाम Organisation of the Islamic Conference से बदलकर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन किया गया था। यदि हम इसके उद्देश्यों की बात करें तो यह निम्न प्रकार से हैं। जान लेते हैं वे क्या हैं। 1972 में अपनाए गए चार्टर के आधार पर OIC के उद्देश्य निम्न हैं। सदस्य देशों के मध्य आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, वैज्ञानिक और अन्य महत्वपूर्ण क्षेत्रों में इस्लामिक एकजुटता को प्रोत्साहन देना और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से जुड़े सदस्यों के मध्य परामर्श की व्यवस्था भी करना है। न्याय पर आधारित अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा, विश्व के सभी मुसलमानों की गरिमा, स्वतंत्रता और राष्ट्रीय अधिकारों की रक्षा करने के लिए उनके संघर्षों को मजबूती प्रदान करना है। इस्लामी देशों से संबद्ध महत्वपूर्ण मुद्दों पर विचार करने के लिए प्रत्येक तीन वर्ष के अंतराल पर राष्ट्राध्यक्षों का सम्मेलन बुलाया जाता है। विदेश मंत्रियों का सम्मेलन OIC की प्रमुख संस्था है, जिसमें सभी सदस्य देशों के प्रतिनिधि सम्मिलित होते हैं। इसके वर्तमान संदर्भ को जान लेते हैं। पहली बार किसी भारतीय मंत्री का OIC को संबोधित करना देश की बड़ी कूटनीतिक जीत है। इससे पहले उन्नीस सौ उनहत्तर में इंदिरा गांधी मंत्रिमंडल में वरिष्ठ मंत्री फखरुद्दीन अली अहमद को रबात सम्मेलन में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया गया था, लेकिन उनके मोरक्को की राजधानी पहुंचने के बाद पाकिस्तान द्वारा आपत्ति किए जाने पर उनसे आमंत्रण वापस ले लिया गया था। इस बार OIC ने पाकिस्तान की आपत्ति अनसुनी कर दी है। पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने भारत को मिले आमंत्रण पर आपत्ति जताई तथा भारत की भागीदारी के विरोध में पाकिस्तान द्वारा बैठक का बहिष्कार किया गया है। अपने भाषण में sushma swaraj ने कहा है, भारत में बहुत ही कम मुसलमान चरमपंथी और रूढ़िवादी विचारधारा वाले कुप्रचार के शिकार हुए हैं। उन्होंने जोर दिया कि क्षेत्रों को अस्थिर करने वाले और विश्व को बड़े संकट में डालने वाले आतंकवाद के खिलाफ युद्ध किसी धर्म के खिलाफ नहीं है।
OIC में शामिल गैर इस्लामिक राष्ट्रों के विषय में हम जान लेते हैं। इस्लामी सहयोग संगठन के सत्तावन सदस्य हैं, जिनमें से छप्पन संयुक्त राष्ट्र के सदस्य राज्य हैं। सात देश यथा Ivory Coast, Guyana, Mozambique, Nigeria, Suriname, Togo, Uganda Muslim बहुल नहीं हैं, लेकिन वे इस्लामी सहयोग संगठन के सदस्य हैं। OIC में भारत और पाकिस्तान के संदर्भ को देख लेते हैं। OIC पाकिस्तान द्वारा अपने घोषित उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय मंच रहा है। भारत के अनुपस्थित होने के कारण पाकिस्तान द्वारा भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने यथा कश्मीर, बाबरी ढांचा विवाद, मुसलमानों के कथित मानवाधिकार हनन होने के साथ भारत के खिलाफ अमर्यादित भाषा का प्रयोग लगातार होता रहा है। यही कारण है कि OIC के सदस्य राष्ट्रों द्वारा पाकिस्तान के प्रस्तावों के जरिए कश्मीर पर जो रुख अपनाया गया है वो भारत के पक्ष को बिना जाने या समझे था और भारत के खिलाफ था। भारत में लगभग 20 करोड़ मुसलमानों की आबादी है, इस लिहाज से भारत का अपना पक्ष मजबूत है। भारत के सभी मुसलमानों की तरफ से इस मंच का प्रयोग कर यह संदेश देने की कोशिश की गई है, भारतीय मुसलमान अतिवाद को पसंद नहीं करता और यहाँ के लोग मेलजोल, सहिष्णुता और बहुसंस्कृति में विश्वास रखते हैं। OIC और भारत के संदर्भ को हम जान लेते हैं। अबू धाबी में 1 मार्च 2019 को ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन के विदेश मंत्रियों की परिषद के 46वें सत्र के उद्घाटन में भारत पहली बार आमंत्रित मेहमान के तौर पर शिरकत करेगा। मेजबान संयुक्त अरब अमीरात ने भारत को आमंत्रित किया है तो उसकी कई वजह हैं। पहला कारण, विश्व में भारत के बढ़ते कद को मान्यता मिल रही है। इसके अलावा भारत की अपनी सांस्कृतिक और ऐतिहासिक परंपरा है और इस परंपरा में इस्लाम का घटक भी शामिल है। संयुक्त अरब अमीरात के विदेश मंत्री शेख अब्दुल्ला बिन जायद अल नाहयान से आमंत्रण स्वीकार करने के बाद भारतीय विदेश मंत्री sushma swaraj ने कहा, यह दोनों देशों के बीच गहरी होती रणनीतिक समझदारी का संकेत तो है ही, साथ में भारत के 20 करोड़ मुसलमानों का सम्मान भी है। यह आमंत्रण Saudi crown prince Mohammed bin Salman की भारत और पाकिस्तान यात्रा के ठीक बाद आया है। माना जा रहा है कि सलमान ने भारत और पाकिस्तान के बीच बेहतर संबंधों की वकालत की है। भारत OIC देशों की जम्मू कश्मीर और भारत में मुसलमानों की स्थिति पर भारत विरोधी एवं एक पक्षीय प्रस्ताव उपेक्षा करता रहा है। हालांकि इसी दौरान पाकिस्तान को छोड़कर भारत OIC के सभी सदस्यों के साथ अपने संबंध बेहतर भी करता आया है और धीरे-धीरे कारोबारी संबंधों को राजनीतिक संबंधों से वजनी बनाने में कामयाबी हासिल कर ली है।
OIC सदस्य देशों में सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, कतर, ओमान, मोरक्को, ट्यूनेशिया और मिस्र जैसे देशों से भारत के द्विपक्षीय कारोबार और निवेश वाले संबंध काफ़ी बेहतर हैं। खाड़ी देशों में करीब 60 लाख भारतीय रहते हैं और काम करते हैं, जिनमें आधे सऊदी अरब में रहते हैं। भारतीयों द्वारा अपने देश में जितना पैसा भेजा जाता है वह भारत के सालाना बजट का करीब 40 फीसदी होता है, जबकि प्रत्येक वर्ष करीब डेढ़ लाख भारतीय मुसलमान मक्का मदीना की यात्रा करते हैं। खाड़ी देशों के लिए भारत निवेश का बेहतरीन ठिकाना माना जाता है, जबकि ईरान, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात और इराक भारत को तेल आपूर्ति करने वाले अहम देश हैं। भारत ने सूडान, सीरिया, ओमान और कतर में पेट्रोलियम से जुड़े वेंचरों में निवेश किया है ताकि भारतीय अर्थव्यवस्था को पेट्रोलियम मिलता रहे। सीरिया और यमन के बीच जिस तरह से संघर्ष बढ़ रहा है और अरब देश जिस तरह से दो धुरी में तब्दील होते जा रहे हैं, जिसमें एक तरफ तो सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात है तो दूसरी तरफ कतर है। हालांकि भारत की नीति अरब देशों के बीच दखल नहीं देने की रही है, लेकिन माना जा रहा है कि राजनीतिक तौर पर आपसी सहयोग लगातार बढ़ता जा रहा है। संयुक्त अरब अमीरात के आमंत्रण के मुताबिक भारतीय विदेश मंत्री को OIC के उद्घाटन सत्र में संबोधन भारत के संयुक्त अरब अमीरात के साथ ही नहीं बल्कि इस्लामिक देशों के साथ संबंधों का सूचक है। OIC देशों से भारत को जो चुनौती मिल सकती है उसे संबोधित करने के लिहाज से ये भारत के सामने पहला अवसर होगा। OIC के सदस्य देश कैसे काम करते हैं, इसे एक बार में बदलना तो संभव नहीं होगा, लेकिन उस पर असर डाला जा सकता है। वर्तमान सरकार और भारत दोनों के लिए किसी जोखिम से कम नहीं होगा। हालांकि इसमें कामयाब होने पर यह जम्मू और कश्मीर की स्थिति और इस्लामिक देशों से भारत के रिश्ते दोनों को प्रभावित करेगा। चलिए देख लेते हैं आज की प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न क्या है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, OIC का उद्देश्य किसी भी रूप में विद्यमान उपनिवेशवाद की समाप्ति और जातीय अलगाव और भेदभाव की समाप्ति के लिए प्रयास करना है। दूसरा, OIC मुस्लिम देशों का संगठन न होकर मुसलमानों के पक्ष के समर्थन हेतु समन्वय स्थापित करने के लिए एक मंच है। तीसरा, OIC के संस्थापक सदस्यों में भारत और पाकिस्तान शामिल है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? एक और दो, दो और तीन, एक और तीन, उपयुक्त सभी। देखते हैं आज की मुख्य परीक्षा का प्रश्न क्या है। OIC में भारत का मुख्य वक्ता के रूप में शामिल होना न सिर्फ भारत के सामरिक आर्थिक महत्व को दर्शाता है, अपितु यह भारत के बहुसांस्कृतिक स्वरूप का सम्मान भी है। भारत की विश्व में बढ़ती स्वीकार्यता के संदर्भ में इस कथन की समीक्षा कीजिए। हम आशा करते हैं ये मुद्दा आपकी परीक्षा में मददगार साबित होगा। इस प्रकार के टॉपिक्स हम भविष्य में भी लाते रहेंगे। धन्यवाद।